हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। Welcome to this video. तो फ्रेंड, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं फार्मा वैकेंसीज के बारे में। तो यहाँ पर TCS जो कंपनी है फ्रेंड्स, तो इसके अंदर फार्मा के जो कैंडिडेट है तो उनके लिए वैकेंसीज आई है। तो कौन से डिपार्टमेंट के अंदर है, कैसे अप्लाई करना चाहिए, पेमेंट कितना होगा, सैलरी के बारे में तो हम जानकारी यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट देने वाले हैं, because यहाँ पर सैलरी उन्होंने बहुत ही ज़्यादा दिखाई है। ओके, उसके लिए क्वालिफिकेशन क्या लगेगा, तो इन सब के बारे में बेसिक बेसिक जो पॉइंट है तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे और एंड में हम आपको बताएंगे कि अप्लाई कैसे करना है और कहाँ पर ये जो वैकेंसीज है किस स्टेट के अंदर है। ओके, तो चलो वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं फ्रेंड्स। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करना, ताकि हम जब भी ऐसे वैकेंसीज रिलेटेड अपडेट अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन पहले आपको मिलेगी और आप इजीली हमारी वीडियो देख सकते हो। तो यहाँ पर देख लीजिए, जैसे मैं यहाँ पर स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ पर थोड़ा सा TCS कंपनी के बारे में दिया गया उन्होंने। तो यहाँ पर पोस्ट देख लीजिए, पोस्ट कौन सी है फ्रेंड्स, तो DM, LDM, SDTL, study data team lead और non C R F D M. Okay, तो यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस चाहिए, वन टू एट ईयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए। वर्क लोकेशन देख लीजिए, इंदौर, गांधीनगर, नागपुर। ये जो ये जो थ्री यहाँ पर दिख रहे हैं आपको, इंदौर, गांधीनगर, नागपुर, तो इसके अंदर आपको आ, मतलब इसके अंदर वैकेंसीज निकल कर आई है। तो यहाँ पर देख लीजिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, fifteen years full time education, sorry fifteen years full time education, graduate in the relevant stream. तो यहाँ पर लाइफ साइंसेज, फार्मेसी, मेडिसिन आपका ग्रेजुएशन इसके अंदर कंप्लीट होना चाहिए फ्रेंड्स। ओके, तो यहाँ पर उन्होंने क्वालिफिकेशन के बारे में दिया गया है। नेक्स्ट देख लीजिए जॉब डिस्क्रिप्शन उन्होंने दिया है कि जॉब डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको जॉब के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी यहाँ पर उन्होंने दिया है। तो यहाँ पर देख लीजिए, good understanding of clinical data management process of medi data rev experience, understanding the protocol and study documentation. तो ये आप पढ़ लीजिए फ्रेंड्स, स्किल क्या क्या चाहिए आपको यहाँ पर, रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी उन्होंने दिया गया है। अगर आप यहाँ पे काम करने के लिए जाते हो तो आपके ऊपर क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी, तो उसके बारे में भी यहाँ पर उन्होंने जानकारी दी है। ओके, फॉर एलडीएम स्किल, अब एलडीएम के लिए कौन सी कौन सी स्किल यहाँ पर आ, उन्होंने दिया है कि आपके पास इतनी सारी स्किल्स होनी चाहिए और ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी आपके पास होनी चाहिए, उन्होंने बताया है। अब यहाँ पर देख लीजिए एसडीटीएल के लिए सेम स्किल क्या चाहिए और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या क्या चाहिए उन्होंने यहाँ पर दिया है, तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो friends. Next non C R F D M के लिए भी उन्होंने यहाँ पर दिया है। ओके, अब देख लीजिए यहाँ पर आपको क्या कर रहा है सिंपली, जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है तो जो आपका सीवी है फ्रेंड्स, तो इस ईमेल के ऊपर आपको भेजना है। ओके, भेजने के बाद वहाँ से आपको कॉल आ जाएगा। अगर आप शॉर्ट लिस्टेड हो जाते हो तो यहाँ पर आपको कॉल आ जाएगा फ्रेंड्स, और कॉल आने के बाद आपका इंटरव्यू भी यहाँ पर हो सकता है। तो यहाँ पर उन्होंने सैलरी के बारे में नहीं दिया है, तो सैलरी के बारे में आप उनसे पूछ सकते हो। अगर आप एचआर राउंड तक जाते हो तब वहाँ पर आप इनसे डिस्कस कर सकते हो। ओके, तो ये मोटा मोटा था फ्रेंड्स इस TCS जॉब के बारे में। फार्मेसी के लिए बहुत ही यहाँ पर अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है, तो जो कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं तो वो डेफिनेटली यहाँ पर अप्लाई करिए। ओके, तो फ्रेंड इस वीडियो के अंदर बस आपको इतना ही बताना था। अगर आपको किसी भी फार्मेसी रिलेटेड जॉब के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.